अरे किश्ण प्रभूजी मेरा सवाल है कि जैसे आत्मा तो इंडिपेंडेंट है और वो अपना प्लो करती रहती है परमात्मा के उससे इसमें फिर कर्मों का पर उस पर क्या प्रभाव पड़ता है कर्मों से मतलब क्या उस पर जब कोई चेंजिस नहीं आते हैं जब उसको प जैसे कर्म है इन सब का आतना से फिर क्या लेना ते विकश्टी को जैल में रखा जाता है जैल में तो रहागा कर्मों के रियक्शन अरिक्शन नहीं और पाप दोनों अच्छा नहीं है तो दोनों आपको यहां पर बंदा रणा नहीं पूटे पॉर जिए एक कैडी को लोई की चेन से मांदा गया है राजा बोलते हैं मैं तो खुश हो आठ सोने की चेन से बादा जाए है तो फूर रियाक्षिन नहीं है तो बंधा रहता है इसका लास उसको जो रियल हैपिनेस मिलना चाहिए भगवान के साथ रहनें तो वह नहीं कर रहा है यह उसका लास कर्म कर्याक्षिन अगर बंक्ति करता है तो यह सब को शरीर ही नहीं मिलेगा अब आप मुक्तिनाथ क्या है मुक्तिनाथ मंदिर नेपाल में नहीं है वहां जाए हो आपने बाहर द भगवान के पास जाने के लिए आपको पाप और फूर्णे दोनों जेरू करने पड़ेंगे तब भगवान के दाम परवेश्च करो पूर्णे के लिए अग्ला श्रीर आप पड़े आपने थना पूर्णे किया कि करोण पुति बनोगे भगवा दाम तो प्रोड़े नहीं नहीं बनना पड़ेगा तो यहां जनम लोग जनम पर जराव आदें तो फास गया ना फिर फस्दा नहीं है करवों के रियाक्शन मां फास जाता है